नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं Instagram notification sound problem. अगर आपका कोई भी फ्रेंड आपको मैसेज करता है तो नोटिफिकेशन तो आ जाता है, बट वहाँ पर साउंड सुनाई नहीं देता है कि मैसेज आया है या नहीं। तो आप ये प्रॉब्लम दो मिनट में सही कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको जाना होगा अपने इंस्टाग्राम पर। फिर यहाँ पर आपको थ्री लाइन का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर आपको सेटिंग का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। फिर आपको नोटिफिकेशन का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर मैसेज एंड कॉल, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैसेज, तो इसको ऑन रख देना। फिर यहाँ पर आपको मैसेज, तो यहाँ पर फ्रॉम प्राइमरी ओनली इसको कर देना। फिर आपको बैक आ जाना है। फिर आपको चले जाना है अपने फ़ोन सेटिंग पर। तो आपको सबसे नीचे आ जाना है। यहाँ पर आपको साउंड का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर आपको मैसेज का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर आपको मैसेज का ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। फिर यहाँ से बहुत सारी मैसेज की नोटिफिकेशन बिल आ जाएंगी, तो आपको जो भी अच्छा लगे तो यहाँ से लगा लेना। तो हमने लगा लिया है ये वाली। फिर आपको बैक आ जाना है। फिर आप जितने सारे यहाँ पर देख सकते हैं calendar sound, default notification sound, तो आपको सब लगा लेना है। टून। फिर आपको सबसे नीचे आ जाना है। यहाँ पर स्क्रीन लॉक साउंड, इसको ऑन कर देना। स्क्रीन शॉर्ट साउंड, इसको ऑन कर देना। फिर हम अपने इंस्टाग्राम पर चलते हैं और आपको दिखाते हैं कि अगर कोई भी मैसेज हमें करता है तो वहाँ पर नोटिफिकेशन सुनाई देता है हमें। तो हम अपने दूसरे फ़ोन से मैसेज करते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा इंस्टाग्राम का मैसेज आया है, यहाँ पर Notification Sound सुनाई दिया है। हम आपको दिखा दें, यहाँ पर देख सकते हैं। और हम आपको दिखा दें, हम जितनी बार मैसेज करेंगे तो Notification Sound यहाँ पर देख सकते हैं। आप समझ गए होंगे कि कैसे करना है। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। अभी तक हमें इंस्टाग्राम में फॉलो नहीं किए हैं तो फॉलो कर लेना। मेरे यूज़र नेम है Ankit K U nine two two.